नमस्कार दोस्तों, Sandeep yadav GK Guru YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अपनी बात चल रही है राजस्थान ज्योग्राफी और राजस्थान ज्योग्राफी में अपन Basic introduction of Rajasthan, राजस्थान का सामान्य परिचय पढ़ रहे हैं। क्लियर? तो जितने भी नए विद्यार्थी हैं, जो भी हैं, उनसे मेरा ये अनुरोध है कि इस चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। क्लियर? अब देखिए दोस्तों, Basic introduction of Rajasthan को हमने दो क्लास में टारगेट किया था पढ़ने का, लेकिन थोड़ा सा लेंथी होने के कारण हमने इसको तीन क्लासेज में डिवाइड कर दिया। मैं आपको बता देता हूं कि पहली क्लास में अपन ने पढ़े थे राजस्थान की स्थिति, विस्तार, आकार और नामकरण, पहली क्लास। तो सबसे पहले जो इसी क्लास को देख रहे हैं उन विद्यार्थियों से अनुरोध है वो पहली क्लास देखें। दूसरी क्लास में राजस्थान की प्रशासनिक संरचना और सीमाएं, ये हमने दूसरी क्लास में पढ़ा। और आज की जो तीसरी बेसिक इंट्रोडक्शन की क्लास है उसमें राजस्थान के जिले और राजस्थान में संभागीय व्यवस्था, ये दो चीज़ें आज की क्लास में अपन पढ़ने वाले हैं। क्लियर? तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। दोस्तों सुनना ध्यान से, आपसे कोई पूछे कि राजस्थान को राज्य का दर्जा कब दिया गया, कब दिया गया, तो आपसे पूछा गया कि राजस्थान को राज्य का दर्जा कब दिया गया। आपने उतना ही अच्छा जवाब दिया, 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को जब राजस्थान को राज्य का दर्जा दिया गया था, उस समय राजस्थान में जिलों की संख्या कितनी थी, क्या कहोगे? 25। एग्जामिनर यहीं से क्वेश्चन पूछ लेता है कि जब राजस्थान को राज्य का दर्जा दिया गया था उस समय राजस्थान में जिलों की संख्या कितनी थी? 25। हालांकि आप जानते हैं कि 26 जनवरी 1950 को राजस्थान को 20 श्रेणी के राज्य का दर्जा दिया था। क्लियर? अगली बात आपसे पूछे कि राजस्थान अपने वर्तमान स्वरूप में कब आया, या आपसे पूछे राजस्थान को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया, तो आपका उतना अच्छा जवाब रहेगा 1 नवंबर 1956। 1 नवंबर 1956 को राजस्थान को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया था। उस समय राजस्थान में जिले कितने थे? 26 जिले थे। कितने जिले थे? 26। क्लियर? तो दो बातें क्लियर हो चुकी होंगी। अब देखो दोस्तों, सुनो ध्यान से, जब राज्य का दर्जा दिया गया था जब जिले थे 25, पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया जब 26। ये जो 26वां जिला जो सबसे पहले बना, पहला जिला, क्योंकि 25 तो मूल जिले हैं, इनके बाद पहला जिला बनने वाला जो संख्या में 26वां जिला, आपसे पूछ लेता है कि कौन बना, क्या पूछ लेता है, कौन बना, तो आप उतना ही अच्छा जवाब देते हैं अजमेर बना। क्लियर। और आपसे पूछा कब बना, तो आप उतना अच्छा जवाब देते हैं 1 नवंबर 1956। 1 नवंबर 1956 को 26वां जिला अजमेर बना। ठीक है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो तीन बातें और। ये जो अजमेर मेरवाड़ा, अजमेर मेरवाड़ा, ये ब्रिटिश काल में केंद्र शासित प्रदेश था, केंद्र शासित प्रदेश था। क्लियर। और 26 जनवरी 1950 को अजमेर मेरवाड़ा को सी श्रेणी के, सी श्रेणी के राज्य का दर्जा दिया गया था। क्लियर। और इस अजमेर मेरवाड़ा के पहले या एकमात्र मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री, यहां से क्वेश्चन आता है, यहां से क्या आता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि अजमेर मेरवाड़ा के पहले या एकमात्र मुख्यमंत्री किसे बनाया गया था, तो आपका उतना ही अच्छा जवाब रहेगा श्री हरि भाऊ उपाध्याय। श्री हरि भाऊ उपाध्याय अजमेर मेरवाड़ा के पहले या एकमात्र मुख्यमंत्री बने। और देखो ध्यान से एक चीज और, यहाँ पर, यहाँ पर एक धारा विधानसभा गठित हुई थी, विधान सभा का गठन किया गया था। तो अपने इस राजपुताना में जो धारा विधानसभा गठित हुई थी वो किसके लिए गठित की गई थी? अजमेर मेरवाड़ा। आपसे यहां से क्वेश्चन पूछ लेता है कि धारा विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी थी, आप क्या कहोगे? 30 सदस्य थे। अब इस अजमेर मेरवाड़ा का अपने राजस्थान में विलय हुआ था 1 नवंबर 1956, और 1 नवंबर 1956 को जब इसे राजस्थान में मिलाया गया तो इसे किस नाम से एक नया जिला बनाया गया? अजमेर। ठीक है, जो संख्या में राजस्थान का कौन सा जिला बना? 26वां। देखिए दोस्तों, वर्तमान में राजस्थान में कुल जिले हैं 33। ठीक है, मूल राजस्थान में थे 25। तो एक बात क्लियर होगी कि आपसे पूछे अब तक नए जिले कितने बने हैं? कुल 8। 8 में से पहला जिला कौन बना है? अजमेर। और आपसे पूछे आठवां या सबसे नया जिला, आठवां या सबसे नया जिला कौन बना? जो संख्या में, जो संख्या में तैंतीसवां जिला बना, आपसे पूछे कौन बना, तो आप क्या कहोगे दोस्तों? प्रतापगढ़। ये प्रतापगढ़ जिला है राजस्थान का सबसे नया जिला है जो संख्या में तैंतीसवां और निर्माण के आधार पर आठवां या सबसे नया जिला। ये जो प्रतापगढ़ जिला है इसके बारे में पूछेगा कब बना, कब बना, तो आप क्या कहोगे? 26 जनवरी 2008 को प्रतापगढ़ राजस्थान का 26वां जिला बना दिया गया था। हालांकि इस प्रतापगढ़ ने एक स्वतंत्र या अलग जिले के रूप में कार्य कब करना शुरू किया था? आप कहोगे 1 अप्रैल 2008 से एक नए या एक अलग से जिले के रूप में इसने कार्य करना शुरू कर दिया था। तो यहाँ पर अपन ने देख लिया है कि वर्तमान में 33 जिले हैं, नए 8 जिले बने हैं। 8 में से पहला जिला बना अजमेर और आठवां जिला बना प्रतापगढ़। ये जो प्रतापगढ़ है ये 3 जिलों से मिला है, 3 जिलों से बना। और वो 3 जिले कौन-कौन से? एक तो चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़, दूसरा उदयपुर और तीसरे की बात करें तो आप कहोगे बांसवाड़ा। इन 3 जिलों से यह बनाया गया। ये जो प्रतापगढ़ जिला है, आपसे एक क्वेश्चन और पूछता है यहाँ से कि ये किसके शासनकाल में बना, यानी कि उस समय अपने राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन थे? तो आप कहोगे श्रीमती वसुंधरा राजे। किसके शासनकाल में? श्रीमती वसुंधरा राजे के शासनकाल में। कब बना? 26 जनवरी 2008 को। अब देखिए दोस्तों, नए में से अपन ने पहला देख लिया, आठवां देख लिया, बीच में कितने जिले बच गए? 6 जिले बच गए। अपन देखते हैं कि वो 6 जिले कब बने और कौन-कौन से बने और कौन से जिलों से अलग होकर बने। क्लियर? तो इन चीज़ों को मैं आपसे फिर से बार-बार ये कह रहा हूँ कि नोटबुक लेके बैठो यदि आप क्लास पढ़ते हो तो, या अपना जो पहले के नोट्स हैं, आपके पास नोट्स हैं तो बेटर है, आप उनको साथ लेके बैठो, पढ़ते जाओ, नई क्या चीज़ अपडेट हो रही है उसको वहाँ बदलते चलो, साथ-साथ पढ़ते चलोगे तो बातें बहुत ईजी समझ में आ जाएंगी, और यदि साथ-साथ पढ़ते हुए नहीं चलोगे तो बातें समझ में आना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। क्लियर? अब देखिए, सुनो ध्यान से, मैं बात करता हूँ।
देखो राजस्थान में एक दो तीन चार पांच तारीखें याद रखना। आपको पता है कि 1956 में पहला जिला बना। अब 1956 के बाद, ये 1956 वाला अपन जानते हैं अजमेर बना, इसके बाद जो नया जिला बना वो उन्नीस सौ बयासी। तो एक सन तो ये याद रखनी है, तो हमें याद है ही, उन्नीस सौ बयासी में राजस्थान में एक जिला बना था। कौन बना उसकी बात में बात करेंगे, लेकिन एक बार दिमाग में बिठाओ कि उन्नीस सौ छप्पन के बाद नया जिला कब बना? उन्नीस सौ बयासी में। उन्नीस सौ बयासी के बाद नया जिला बना उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब बना? उन्नीस सौ इक्यानवे। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद नया जिला बना उन्नीस सौ चौरानवे में। कब बना? उन्नीस सौ चौरानवे में। उन्नीस सौ चौरानवे के बाद जो नया जिला बना वो बना उन्नीस सौ सत्तानवे में। कब बना? उन्नीस सौ सत्तानवे। और उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद बना दो हज़ार आठ में। और इसके बारे में तो हम जानते हैं, तो इसके बारे में जानते हैं, इसके बारे में जानते हैं। बीच के ये चार साल हैं, उन्नीस सौ बयासी, इक्यानवे, चौरानवे और सत्तानवे। इन चार सालों में जिले कितने बने? छः। क्लियर? और एक इसमें बन गया सात और एक इसमें बन गया आठ। इसका मतलब एक चीज और आ गई आपके सामने कि किसी न किसी वर्ष एक से अधिक जिले भी बने होंगे। ठीक है, तो ये सन याद हो गई है। बयासी, आंखें बंद करके याद करो, बयासी, इक्यानवे, चौरानवे, सत्तानवे याद रखो। अब देखो दोस्तों, ये जो छह जिले हैं ये सिर्फ दो ही माह में बने। अब उनको याद करने का तरीका बनो, ये छह जिले हैं, या तो ये कब बने? अप्रैल में बने। कब बने? अप्रैल में बने। या फिर ये कब बने? जुलाई में। तो पहली चीज तो ये याद रखो, ये जो छह जिले हैं ये या तो कब बने अप्रैल में या फिर कब बने जुलाई में बने। अब देखिए दोस्तों, अप्रैल में कुल दो घटनाएं हुई और जुलाई में भी कुल कितनी घटनाएं हुई? दो। टोटल घटनाएं कितनी हुई? चार, और जिले बन गए छह। अब देखो ये चार घटनाएं कब कब हुई। आपसे पूछे कि अप्रैल की पहली घटना कब हुई, तो आप क्या कहोगे दोस्तों? अप्रैल की पहली घटना पंद्रह अप्रैल को हुई और अप्रैल की दूसरी घटना है वो दस अप्रैल। तो अप्रैल की पहली घटना पंद्रह अप्रैल, अप्रैल की दूसरी घटना दस अप्रैल। तो आपको ये याद रखना है कि छह जिले, छह जिले हैं वो, क्योंकि दो तो अपन देख चुके हैं। छह जिले वो कब बने बीच के? तो उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ सत्तानवे में। रिपीट किया। अब देखो ये जो छह जिले हैं या तो कब बने अप्रैल में या कब बने जुलाई में। अप्रैल में कितनी घटनाएं? दो। जुलाई में कितनी घटनाएं? दो। अप्रैल की पहली घटना पंद्रह अप्रैल को और दूसरी घटना दस अप्रैल को। जुलाई की पहली घटना बारह जुलाई को और दूसरी घटना उन्नीस जुलाई को। अब देखिए ध्यान से सुनना आगे की बात। अप्रैल में पहला 15 अप्रैल 1900, अब सन रख दो, 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी, 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी, 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे, 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे, याद है ना, उन्नीस सौ बयासी इक्यानवे। इसी तरह से 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे, 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे, और बोलो यहाँ क्या लिखा जाएगा, 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे। इन तारीखों को जिले बने हैं। क्लियर? तो देखो भैया 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को, 26 तो बन ही चुके थे पहले, 26 अजमेर, 26 के बाद 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को संख्या में 27वां जिला। अब आपको पहले से याद है तो थोड़ा सा एडवांस में बोलते चलो, बताओ 27वां जिला कौन बना? आपसे पूछा कौन बना, तो आपने क्या जवाब दिया? धौलपुर बना। कौन बना? धौलपुर। और ये धौलपुर बना तो ये किससे अलग हुआ? तो क्या कहोगे? भरतपुर से। किससे अलग हुआ? भरतपुर से अलग हुआ धौलपुर सत्ताईसवां। तो यहाँ से जो क्वेश्चन पूछता है वो ये पूछे गया तो कि राजस्थान का निर्माण के आधार पर सत्ताईसवां जिला कौन सा बना, उतना अच्छा जवाब दिया धौलपुर। या पूछेगा धौलपुर किससे अलग हुआ? भरतपुर से। कब बना? 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को। या पूछेगा कि किसके शासनकाल में बना, तो उस समय राजस्थान के मुख्यमंत्री थे श्री शिवचरण माथुर। कौन थे? श्री शिवचरण माथुर के शासनकाल में ये राजस्थान का छब्बीसवां सॉरी सत्ताईसवां जिला बना। इसी तरह से आपसे पूछता है कि 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे, 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे संख्या में अट्ठाईसवां जिला और संख्या में उनतीसवां जिला और संख्या में तीसवां जिला, ये तीन जिले कब बने? 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। तो ध्यान रखना इस बात का कि 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को कितने जिले बने? तीन, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। आपसे पूछे अट्ठाईसवां जिला कौन बना, तो आप उतना अच्छा जवाब दोगे बारह बना। कौन बना? बारह। आपसे पूछे उनतीसवां जिला कौन बना, आपने जवाब दिया सॉरी दौसा बना। कौन बना? दौसा बना। और आपसे पूछा तीसवां जिला कौन बना, आपने उतना अच्छा जवाब दिया राजसमंद बना। अब नंबर ऑफ निर्माण के आधार पर नंबर यानी फिगर पूछ लेता है। राजस्थान का अट्ठाईसवां जिला कौन बना? बारह। उनतीसवां कौन बना? दौसा। तीसवां कौन बना? राजसमंद। और ये तीनों के तीनों जिले हैं कब बने हैं? 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। ये जो बारह है ये किससे अलग हुआ? कोटा से। किससे अलग हुआ? कोटा से। ये जो दौसा है ये किससे अलग हुआ?
Jaipur से। किससे अलग हुआ? Jaipur से। और ये जो राजसमंद है ये किससे अलग हुआ? तो क्या कहोगे? उदयपुर से। किससे अलग हुआ? उदयपुर से। तो कौन सा जिला किससे अलग हुआ, निर्माण के आधार पर, क्रम के आधार पर कौन सा है, क्लियर। और कब बने? 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। और उस समय राजस्थान के मुख्यमंत्री थे श्री भैरू सिंह शेखावत। शेखावत। तो ये जो तीन जिले हैं ये किसके शासनकाल में बने? श्री भैरू सिंह शेखावत के। तो मेरे हिसाब से अप्रैल की बात क्लियर हो गई है। अप्रैल में 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को एक जिला बना था, संख्या में 27 और 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को तीन जिले बने थे, 28, 29 और 30। अब देखो 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे, यहाँ देखो संख्या में इकतीसवां जिला, और संख्या में इकतीसवां जो जिला बना वो कौन बना? आपसे पूछे तो आप क्या कहोगे? हनुमानगढ़। कौन सा जिला बना? हनुमानगढ़। कब बना? 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में बना। तो ये आपसे पूछे अलग किससे हुआ, अलग किससे हुआ, तो आप क्या कहोगे? ये गंगा नगर से अलग हुआ। किससे अलग हुआ? गंगानगर से। तो आपको पता चल गया इकतीसवां जिला 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में बना हनुमानगढ़, अलग किससे हुआ? गंगानगर से। उसी तरह से 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे संख्या में बत्तीसवां जिला। आपसे पूछे बत्तीसवां जिला कौन बना, आप क्या कहोगे? करौली। करौली बना। और ये करौली जिला है, आपसे पूछे किससे अलग हुआ, तो सवाई माधोपुर से। किससे अलग हुआ? सवाई माधोपुर से। कब बना? 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे। और ये दोनों जिले भी, यानी कि हनुमानगढ़ और करौली, ये दोनों जिले भी किसके शासनकाल में बने? श्री भैरू सिंह शेखावत, श्री भैरू सिंह शेखावत के शासनकाल में बना। और तैंतीसवां जिला अपन पढ़ चुके हैं, प्रतापगढ़ बना। तो आपको ये पता चल गया कौन जिला कब कैसे और किससे बना। इन चीज़ों को एक बार देख लो, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। अब देखो आगे चलते हैं। आपने जिले देख लिए, कुछ जिलों के बारे में अच्छी अच्छी बातें और देखते हैं जहां से क्वेश्चन आने की एक परसेंट भी संभावना है, उन चीज़ों को और समझने की कोशिश करते हैं अपन। अब देखो कभी-कभी क्षेत्रफल को लेकर भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़े जिले। तो देखिए दोस्तों, क्षेत्रफल इसी तरह से अपन राजस्थान के जिलों का तुलनात्मक अध्ययन करते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से और जनसंख्या की दृष्टि से। एक तो किस आधार पर? क्षेत्रफल के आधार पर, और एक किस आधार पर? जन संख्या के आधार पर। क्लियर? अब देखिए दोस्तों, क्षेत्रफल के आधार पर यदि अपन बात करते हैं तो बड़े जिले और छोटे जिले। क्लियर? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से यदि बड़े जिलों की बात करता हूं तो राजस्थान का सबसे बड़ा जिला है जैसलमेर। जैसलमेर के बाद बाड़मेर। ये क्रम से याद रखना, बिल्कुल क्रम से सबसे बड़ा जैसलमेर, दूसरा सबसे बड़ा बाड़मेर। अपन चार चार पांच पांच जिलों का देखते हैं। तीसरा क्रम पूछ लेता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान के पांच बड़े जिलों का सही क्रम क्या है, या पांच छोटे जिलों का या चार छोटे जिलों का सही क्रम, उसी आधार पर जनसंख्या को लेकर पूछ लेता है। तो देखो, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला जैसलमेर, दूसरा बड़ा जिला बाड़मेर, तीसरा बड़ा जिला बीकानेर, चौथा बड़ा जिला जोधपुर और पांचवा बड़ा जिला नागौर। उसी तरह से देखो जनसंख्या सॉरी क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच छोटे जिलों को यदि अपन लेकर बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है वो है धौलपुर। दूसरा छोटा जिला, ये तो सबसे छोटा, इसके बाद दूसरा सबसे छोटा जिला कौन सा है तो क्या कहोगे? <clears throat> दौसा। ठीक है, तीसरा सबसे छोटा जिला कौन सा है? डूंगरपुर। क्लियर? चौथा सबसे छोटा जिला कौन सा है, क्या कहोगे? राजसमंद। और पांचवा सबसे छोटा जिला कौन सा है? प्रतापगढ़। तो इस तरह से देखो, ये पांच क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़े जिले और ये पांच क्षेत्रफल की दृष्टि से छोटे जिले। क्लियर? इनका क्रम बिल्कुल आपको याद होना चाहिए। अब देखो, सबसे बड़ा जिला जैसलमेर, इसका क्षेत्रफल पूछ लेता है तो जैसलमेर का क्षेत्रफल है अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर। और सबसे छोटा जिला है, इसका क्षेत्रफल पूछ लेता है। इन दोनों के क्षेत्रफल भी याद रखना। क्षेत्रफल, तो इसका क्षेत्रफल है तीस तैतीस वर्ग किलोमीटर। इन दोनों जिलों का क्षेत्रफल याद रखना, सबसे बड़ा और सबसे छोटा। कभी-कभी सबसे बड़े और सबसे छोटे जिले में भी कुछ तुलनात्मक अध्ययन करवा लेता है। तो देखो, जैसलमेर जिला है सबसे बड़ा जिला जो राजस्थान के, राजस्थान के कुल क्षेत्रफल के ग्यारह पॉइंट बाईस प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है। राजस्थान का सबसे बड़ा जिला जैसलमेर जिला है, जिसका क्षेत्रफल अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर है। वो राजस्थान के कुल क्षेत्रफल के ग्यारह पॉइंट बाईस प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है। सबसे छोटा जिला धौलपुर जिला, जिसका क्षेत्रफल तीन हजार तैंतीस वर्ग किलोमीटर है, ये राजस्थान के राजस्थान के कुल क्षेत्रफल के 0.89 प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है। <clears throat> तो बड़े जिले <clears throat> और छोटे जिले के बीच में बहुत बड़ा अंतर है। इन दोनों के अंतर का तुलनात्मक अध्ययन कर लेता तो ध्यान रखना, जैसलमेर जिला, जैसलमेर जिला है वो धौलपुर से बारह पॉइंट छियासठ गुणा बड़ा है, या उल्टा बोलूं तो धौलपुर जिला है वो जैसलमेर से बारह पॉइंट छियासठ गुणा छोटा है। तो इनका भी तुलनात्मक अध्ययन आपसे पूछ लेता है, तो मैं आपसे बार बार कह रहा हूं, बिल्कुल चीजों को समझो, इनको नोट डाउन करो, फिर याद करने का काम आपका है। क्लियर? अब देखिए दोस्तों, जैसलमेर जिला, यदि जैसलमेर जिले की बात करूं मैं आपसे, तो यहां से एक क्वेश्चन और बना लेता है कि भारत का, भारत के कौन से राज्य का क्षेत्रफल लगभग जैसलमेर जिले के बराबर है? कौन से राज्य का? तो आप क्या कहोगे? केरल, क्योंकि केरल का क्षेत्रफल है वो अड़तीस हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर के आसपास है, अड़तीस हजार आठ सौ, और जैसलमेर का है अड़तीस हजार चार सौ, यानी कि जैसलमेर जिले का क्षेत्रफल है वो लगभग केरल राज्य के बराबर है। ठीक है, एक और तुलनात्मक अध्ययन करते हैं भारत के राज्यों से। तो अपने भारत के सात राज्य हैं वो जैसलमेर से क्षेत्रफल की दृष्टि से छोटे हैं और ये आठवां लगभग उनके बराबर है। सात छोटे कौन-कौन से हैं? एक तो गोवा, जो भारत का सबसे छोटा राज्य है, इसका क्षेत्रफल सैंतीस सौ दो वर्ग किलोमीटर है। गोवा के बाद मैं बात करूं सिक्किम दूसरा, तीसरे की बात करूं मैं नागालैंड, नागालैंड राज्य है, जैसलमेर से छोटा है तो तीन नागालैंड। नंबर चार पे बात करूं मणिपुर, पांच पे बात करूं मिजोरम, छह पे बात करूं त्रिपुरा, सात पे बात करूं मेघालय। ये ऐसे राज्य हैं जो क्षेत्रफल की दृष्टि से जैसलमेर से छोटे हैं। क्लियर? और इसके लगभग बराबर कौन सा है? केरल। तो जिस तरह से क्षेत्रफल को लेकर बात की है, उसी तरह से किसको लेकर बात कर लेता है? जनसंख्या। और ये मैंने आपको बता दिया कि राजस्थान है, राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है, तो राजस्थान की तुलना तो किसी राज्य से कर नहीं सकते हैं। जनसंख्या की बात करूं तो जनसंख्या के आधार पर सातवां बड़ा राज्य है और जनसंख्या के आधार पर राजस्थान के बड़े जिले और राजस्थान के छोटे जिले। तो जनसंख्या की दृष्टि से पांच बड़े जिले देखते हैं। नंबर एक पे आता है Jaipur, जिसकी जनसंख्या लगभग छियासठ लाख। क्लियर? नंबर दो पे मैं बात करूं जोधपुर, नंबर तीन की बात करूं मैं आपसे अलवर, नंबर चार की बात करूं आपसे नागौर, और नंबर यदि मैं पांच की बात करता हूं आपसे तो उदयपुर। क्रम याद रखना, सबसे बड़ा जोधपुर, दूसरा बड़ा, सॉरी सबसे बड़ा Jaipur, दूसरा बड़ा जोधपुर, तीसरा अलवर, चौथा नागौर, पांचवा उदयपुर। इसी तरह से यदि छोटे जिलों को लेकर बात करता है आपसे तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है जैसलमेर। कौन सा है? जैसलमेर। यहां लगभग छियासठ लाख है तो जैसलमेर की लगभग छह लाख जनसंख्या है। ठीक है, जैसलमेर के बाद नंबर दो पे प्रतापगढ़, क्लियर। नंबर तीन पे सिरोही, नंबर चार पे यदि बात करूं बूंदी, और नंबर पांच पे बात करूं राजसमंद। तो सबसे छोटा जिला जैसलमेर, दूसरा प्रतापगढ़, तीसरा सिरोही, चौथा बूंदी और पांचवा राजसमंद। क्लियर? तो यहां से जनसंख्या को लेकर भी आपसे बात कर लेता है जिलों के संदर्भ में। अब देखिए और भी बहुत सारी चीजें मैंने आपको बताया था कि मैं मैक्सिमम चीजें यहां करवा दूंगा, आप एक बार जुड़े रहिए, चीजें समझिए और एक नैतिक कर्तव्य बनाओ कि कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो कि क्लास कैसी रही या कुछ और अपग्रेड करते। देखो सब कुछ अपने हाथ में है चीजें, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन है जिसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में देखो। दोस्तों आजकल आप सुन रहे हो हाल ही में भारत और नेपाल के मध्य भी एक सीमा विवाद उत्पन्न हो चुका है। तो यहां से क्वेश्चन है कि भारत और नेपाल के मध्य 1816 ईस्वी में जो समझौता हुआ था, जो उस समय भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हुआ करती थी, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के राजा के मध्य ये सीमा समझौता हुआ था, उस सीमा समझौते को किस नाम से जानते हैं? ढूंढना, कमेंट बॉक्स में जरूर देना। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। और ये समझौता कब हुआ था ये भी बताना। दो हजार सौ नहीं सॉरी 1816 में हुआ था, कब हुआ था? ठीक है। अब देखो कुछ और क्वेश्चन है।
ये अपना इस तरह से राजस्थान है और अपने राजस्थान की राजधानी ये है Jaipur. इसको लेकर भी पूछ लेता है क्वेश्चन एग्जाम में कि Jaipur है वो कितने डिग्री देशांतर पर स्थित है, कितने डिग्री देशांतर पर स्थित है? तो आप क्या कहोगे? 76 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। और Jaipur कितने डिग्री अक्षांश पर स्थित है? तो क्या कहोगे? 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर Jaipur है वो स्थित है। तो ध्यान रखना, यह भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। कितने डिग्री पूर्वी देशांतर पर है? 76 डिग्री। और कितने डिग्री अक्षांश पर है? 27 डिग्री अक्षांश पर। ये Jaipur जो हमारे राज्य की राजधानी है। पूछ लेता है कितने डिग्री अक्षांश पर स्थित है, कितने डिग्री देशांतर पर स्थित है। अब देखो कुछ क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लेता है। क्वेश्चन है राजस्थान की जो आकृति है, राजस्थान की आकृति के समान राजस्थान का कौन सा जिला है? क्या कहोगे? टोंक जिला है। कुछ क्वेश्चन बोल के बता देता हूं। इसी तरह से पूछ लेता है तिलक की आकृति का जिला कौन सा है? राजसमंद है। कटोरे की आकृति का या प्याले की आकृति का जिला कौन सा है? सीकर जिला है। घोड़े की नाल की आकृति का कौन सा जिला? क्या कहोगे? चित्तौड़गढ़ जिला। ठीक है, उसमें भी रावत भाटा क्षेत्र है। चित्तौड़ मेन चित्तौड़गढ़ है वो इल्ली की आकृति का है। इसी तरह से पूछ लेता आपसे ऑस्ट्रेलिया की आकृति है, ऑस्ट्रेलिया की आकृति के समान कौन सा जिला है? तो क्या कहोगे? उदयपुर जिला है। इस तरह के भी बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो ये बात की थी अपन ने जिलों से संबंधित। अब last and final basic introduction का वो राजस्थान में संभागीय व्यवस्था समझने की कोशिश करो। संभाग, सम का मतलब बराबर बराबर, भाग का मतलब इसे, यानी कि राजस्थान की समान प्रकृति वाले जिलों को मिला मिलाकर राजस्थान को कुछ भागों में बांटा गया है और ये संभागीय व्यवस्था है, ये प्रशासनिक तंत्र का एक स्तर है। प्रशासन को सुदृढ़ करने के लिए, प्रशासन को मजबूत करने के लिए ये एक स्तंभ लगाया गया है। अपने राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत, संभागीय व्यवस्था की शुरुआत है, आपसे पूछे कब की गई थी, तो आप क्या कहोगे? उन्नीस सौ उनचास। उन्नीस सौ उनचास में राजस्थान के एकीकरण के चौथे चरण के बाद राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत कर दी गई थी। दोस्तों 26 जनवरी 1950 को जब राजस्थान को राज्य का दर्जा दिया गया था, उस समय राजस्थान 5 संभागों में बटा हुआ था। कितने संभागों में? 5। फिर देखो 1 नवंबर 1956 राजस्थान अपने वर्तमान स्वरूप में आया था। उस समय राजस्थान में कितने संभाग थे? 6 संभाग। आपसे पूछ लेता है ये छठा संभाग कौन बना? आप कहोगे अजमेर बना। कब बना? 1 नवंबर उन्नीस छप्पन को बना। कब बना? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। वर्तमान में कितने संभाग हैं? सात संभाग। आपसे पूछता है सातवां या सबसे नया संभाग कौन सा है? तो दोस्तों सातवां सबसे नया संभाग है वो है भरतपुर संभाग। और ये जो भरतपुर संभाग है ये कब बना था? चार जून दो हज़ार पाँच को बना था, श्रीमती वसुंधरा राजे के काल में। बहुत ही इजी सी बातें थी, तो इन पे अपन ने टाइम नहीं लगाया। तो ये सीधे सीधे आंकड़े हैं, आप समझने की कोशिश करो। क्लियर? तो राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत उन्नीस सौ उनचास में राजस्थान के एकीकरण के चौथे चरण के बाद छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जब राजस्थान को राज्य का दर्जा दिया गया था, राजस्थान पांच संभागों में बटा हुआ था। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान में छह संभाग थे, छठा संभाग अजमेर बना था। वर्तमान में राजस्थान में सात संभाग हैं। सातवां संभाग सबसे नया संभाग है धौलपुर संभाग, जो श्रीमती वसुंधरा राजे के शासनकाल में बना था। क्लियर? अब देखिए सात संभाग कौन-कौन से हैं और उनकी विशेषताएं। इससे पहले कुछ चीजें और समझने की कोशिश करते हैं। देखो दोस्तों, उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में उस समय अपने राजस्थान के मुख्यमंत्री थे श्री मोहन लाल सुखाड़िया। श्री मोहनलाल सुखाड़िया उन्नीस सौ बासठ में जो राजस्थान के मुख्यमंत्री थे, इन्होंने संभागीय व्यवस्था को समाप्त कर दिया था। तो राजस्थान में संभागीय व्यवस्था को कब समाप्त किया गया? उन्नीस सौ बासठ में। किसके शासनकाल में? श्री मोहनलाल सुखाड़िया के शासनकाल में। देखो दोस्तों, जब भी मोहनलाल सुखाड़िया की बात आती है तो तीन चार बातें आपको याद आनी चाहिए। पहली बात, आधुनिक राजस्थान का निर्माता किसे कहा जाता है? आधुनिक राजस्थान के निर्माता कौन? मोहनलाल सुखाड़िया। राजस्थान में अब तक सबसे लंबे समय तक सत्रह साल तक राजस्थान में मुख्यमंत्री पद पर रहने वाला व्यक्ति है मोहनलाल सुखाड़िया। ये उन्नीस सौ चौवन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ तक राजस्थान के, सॉरी इकहत्तर तक, उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ इकहत्तर तक राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे। राजस्थान में सबसे ज्यादा चार बार मुख्यमंत्री शपथ पद की शपथ लेने वाला एकमात्र मुख्यमंत्री श्री मोहनलाल सुखाड़िया। और अगली बात, मोहनलाल सुखाड़िया के शासनकाल में राजस्थान में पहली बार उन्नीस सौ सड़सठ में राष्ट्रपति शासन लगा था। अब तक राजस्थान में चार बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। पहली बार उन्नीस सौ सड़सठ में, दूसरी बार उन्नीस सौ सतहत्तर में, तीसरी बार उन्नीस सौ अस्सी में, चौथी बार उन्नीस सौ बानवे में। क्लियर? याद रखना ये बातें फटाफट है, लेकिन समझने की कोशिश करो। तो राजस्थान में अब तक कितनी बार मुख्यमंत्री सॉरी राष्ट्रपति शासन लग चुका है? चार बार। तो इस तरह से देखो, मोहनलाल सुखाड़िया ने राजस्थान में संभागीय व्यवस्था को समाप्त कर दिया था, लेकिन इसके बाद राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की पुनः शुरुआत की गई। पुनः शुरुआत। और राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की पुनः शुरुआत है वो जनवरी उन्नीस सौ सतासी में। कब की गई? जनवरी उन्नीस सौ। यहीं से एग्जामिनर बहुत बार क्वेश्चन पूछता है कि राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की पुनः शुरुआत कब हुई थी? क्या जवाब दोगे? जनवरी उन्नीस सौ सतासी में। किसके शासनकाल में संभागीय व्यवस्था की पुनः शुरुआत हुई थी? तो यहां पर आप जवाब दोगे श्री हरिदेव जोशी के शासनकाल में राजस्थान में संभागीय व्यवस्था को पुनः शुरू कर। अब देखते हैं दोस्तों कि राजस्थान के जो सात संभाग हैं उनके अंतर्गत आने वाले जिले और उनकी विशेषताएं। तो देखो एक बार अपन मानचित्र के माध्यम से समझते हैं। और ये आपके सामने अपना राजस्थान है, एक अति सुंदर सा राजस्थान आपको दिखाई दे रहा है। बोलो हाँ या ना? क्लियर? ये कौन है? अपना राजस्थान है। और देखो सबसे पहले अपन बात करेंगे Jaipur संभाग। क्लियर? यहां से पूछे जाने वाले जितने भी क्वेश्चन है उनको लेकर बात करें। एकमात्र ऐसा संभाग है जिसमें पांच जिले हैं, नहीं तो किसी में चार हैं और किसी में छह हैं। एकमात्र ये ऐसा संभाग है जिसके अंतर्गत कितने जिले आते हैं? पांच जिले। तो Jaipur संभाग के बारे में आपसे पहली बात पूछा कि इसके अंतर्गत कितने जिले हैं, तो आपने क्या बताया? पांच जिले। अब वो पांच जिले कौन कौन से हैं? एक तो ये स्वयं है Jaipur, इसके इधर देखोगे सीकर, इधर देखोगे झुंझुनू, इधर देखोगे दौसा और इधर देखोगे अलवर। ये पांच के पांच जिले कौन से संभाग में आते हैं? Jaipur संभाग में। अब यदि अपन Jaipur संभाग की विशेषताओं की बात करते हैं, आप लिखते चलो, शॉर्ट में बात बताऊंगा मैं आपको। विशेषताएं, तो Jaipur संभाग की पहली विशेषता, ये जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग है, सबसे बड़ा संभाग किस दृष्टि से? जनसंख्या की दृष्टि से। दूसरी, सबसे ज्यादा साक्षरता दर वाला संभाग। दूसरी बात, यहां पर सर्वाधिक साक्षरता दर, सबसे ज्यादा साक्षरता दर कौन से संभाग में है? Jaipur संभाग में। तीसरी बात, सर्वाधिक जन घनत्व, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी, जन घनत्व कौन से संभाग में है? Jaipur संभाग में। और सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या वाला संभाग, सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति की जनसंख्या कौन से संभाग में है? Jaipur संभाग। Jaipur संभाग को लेकर ये चार आपसे इसकी विशेषताओं के बारे में पूछा जा सकता है। उसके बाद देखो अपन बात करेंगे बीकानेर संभाग। बीकानेर संभाग, बीकानेर संभाग में सबसे पहले आपसे पूछेगा कितने जिले हैं, तो आप क्या कहोगे दोस्तों? बीकानेर संभाग में कुल चार जिले हैं। और वो चार जिले कौन-कौन से हैं? एक तो ये है स्वयं बीकानेर, इधर देखोगे ये है गंगा नगर, इधर देखोगे ये है हनुमानगढ़ और इधर देखोगे ये है चूरू। ये चार के चार जिले कौन से संभाग में हैं? बीकानेर। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि बीकानेर संभाग में जिले कितने हैं, संख्या चार। फिर उनके नाम पता होने चाहिए, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू। अब यहां से पहली बात आप ध्यान से सुनो, इसकी विशेषताओं को लेकर बात करते हैं। तो सबसे कम नदियों वाला संभाग, सबसे कम नदियां कौन से संभाग में है? बीकानेर संभाग में। बीकानेर संभाग में एकमात्र बहने वाली नदी है घग्गर नदी, वो भी दो जिलों में बहती है, गंगानगर, हनुमानगढ़। बीकानेर और चूरू दो जिले तो ऐसे हैं संभाग के जहां कोई नदी नहीं है। क्लियर। दूसरी बात अपन करें तो सर्वाधिक, सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या के प्रतिशत वाला संभाग, सबसे ज्यादा जन, अनुसूचित जाति की जनसंख्या का प्रतिशत कहाँ है? बीकानेर में। लेकिन कुल सबसे ज्यादा अनुसूचित जनसंख्या कहाँ है जाति, तो क्या कहोगे? Jaipur में। और प्रतिशत के आधार पर सबसे ज्यादा कहाँ है? बीकानेर में। ठीक है। तीसरी विशेषता, सबसे कम वन संपदा वाला संभाग, सबसे कम वन संपदा वाला संभाग कौन सा है? बीकानेर। और बीकानेर संभाग है वो इंटरनेशनल और इंटर स्टेट बाउंड्री पर स्थित है, अंतर्राष्ट्रीय एवं अंतरराज्यीय दोनों सीमाओं पर स्थित है। क्लियर। ये विशेषताएं थी, मैंने कहा था बिल्कुल शॉर्ट में बोल दूंगा, आप नोटबुक में लिख लो, धीरे धीरे नोट्स बनाओ, आप मेहनत करो, बात समझ में आ जाएगी। अब देखिए इसके बाद अपन बात करते हैं जोधपुर संभाग के। जोधपुर संभाग, जोधपुर संभाग में आपसे पूछे कितने जिले हैं, संख्या पहले पता होना चाहिए, आप कहोगे छह जिले हैं। वो छह जिले कौन कौन से हैं? एक तो ये स्वयं जोधपुर, ये जैसलमेर, ये बाड़मेर, इधर देखोगे ये जालोर, इधर देखोगे ये सिरोही और ये पाली। कितने जिले हो गए? छह। एक जोधपुर, दो जैसलमेर, तीन बाड़मेर, चार जालोर, पांच सिरोही, छह पाली। क्लियर। अब देखिए दोस्तों, यहां से अगली बात करते हैं कि Jaipur संभाग की विशेषताएं। विशेषताएं तो पहली विशेषता क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? जोधपुर संभाग है। दूसरी विशेषता, सबसे कम जनघनत्व वाला संभाग कौन सा है? जोधपुर। और सबसे ज्यादा जनघनत्व है Jaipur संभाग में। तीसरी बात, सबसे कम औसत वर्षा प्राप्त करने वाला संभाग कौन सा है? जोधपुर संभाग। जोधपुर संभाग को मरु संभाग के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से भी जानते हैं? मरु संभाग। क्लियर? अगली बात अपन यदि करते हैं तो सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला, सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला संभाग कौन सा है? जोधपुर संभाग। क्लियर? तो ये अपन ने बात की है जोधपुर संभाग की विशेषताओं को लेकर। इसके बाद देखो, हाँ एक चीज और है, सबसे कम साक्षरता दर वाला संभाग, सबसे ज्यादा साक्षरता Jaipur, सबसे कम साक्षरता जोधपुर संभाग। इसके बाद देखो अपन बात करते हैं उदयपुर संभाग। उदयपुर संभाग, उदयपुर संभाग में आपसे पूछा जिले कितने हैं? जिले आपने क्या कहा, उदयपुर संभाग में छह जिले हैं। तो भैया नाम बताओ, छह जिले कौन कौन से हैं? तो एक तो ये कौन है? उदयपुर। ये कौन सा है? डूंगरपुर। ये बांसवाड़ा, ये प्रतापगढ़, ये चित्तौड़गढ़। क्लियर? और यहां राजसमंद। कितने जिले हो गए? छह। कौन से संभाग में? उदयपुर संभाग में। अब यदि अपन इनकी विशेषताओं को लेकर बात करते हैं तो सुनना, ध्यान से सुनना। पहली बात है, सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या वाला संभाग, अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या कौन से संभाग में है? उदयपुर संभाग में। दूसरी बात, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला संभाग, सबसे ज्यादा लिंगानुपात कौन से संभाग में है? उदयपुर संभाग में। तीसरी विशेषता की यदि अपन बात करते हैं तो एक मिनट रुकना, ये ऊपर की आपने लिख लिया होगा, मैं ये हटा देता हूं, ठीक है। हम्म। अब देखो, तीसरी यदि अपन बात करते हैं उदयपुर संभाग के बारे में, तो सबसे अधिक वन संपदा वाला संभाग। फिर अगली बात करते हैं तो सर्वाधिक खनिज संपदा वाला संभाग। उदयपुर संभाग की बात करें, जिले छह, छह जिले आपको दिख रहे हैं। सबसे ज्यादा अनुसूचित जनसंख्या, अनुसूचित जाति की जनसंख्या, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला संभाग, सबसे अधिक वन संपदा वाला संभाग, सर्वाधिक खनिज संपदा वाला संभाग और सर्वाधिक नदियों के उद्गम स्थल वाला संभाग। और ये जो संभाग है उदयपुर संभाग, ये अरब सागर और बंगाल की खाड़ी दोनों मानसूनी धाराओं से वर्षा प्राप्त करने वाला संभाग है। कौन सा? उदयपुर संभाग। क्लियर? इसके बाद देखो ये कोटा संभाग, कोटा संभाग। कोटा संभाग में यदि आपसे जिले पूछे, जिले, तो आप क्या कहोगे? सॉरी, चार जिले। और कोटा संभाग को हाड़ौती संभाग के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से भी जानते हैं? हाड़ौती संभाग। ठीक है, चार जिले कौन से हैं? एक तो ये शम, कोटा, बूंदी, झालावाड़ और यहां पर सॉरी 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 कोटा, बारा और ये बूंदी। कितने जिले हो गए? चार। कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़, ये चार के चार जिले कौन से संभाग में है? कोटा संभाग में। यदि इसकी विशेषताओं को लेकर बात करते हैं तो सबसे पहली बात, सर्वाधिक सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला संभाग। तो सबसे ज्यादा वर्षा प्राप्त करने वाला संभाग कौन सा है? कोटा संभाग। दूसरी यदि बात करते हैं तो सबसे कम जनसंख्या वाला संभाग, सबसे कम जनसंख्या कौन से संभाग में है? कोटा संभाग में। तीसरी बात करते हैं तो सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला संभाग, तो सबसे ज्यादा वर्षा प्राप्त करने वाला जो संभाग है वो संभाग कौन सा है? कोटा संभाग। क्लियर। और यहां पर सबसे अधिक नदियों का बहाव क्षेत्र, तो सर्वाधिक नदियों के बहाव क्षेत्र वाला संभाग भी कौन सा है? कोटा संभाग। क्लियर। तो ये अपन ने किसको लेकर बात की है? कोटा संभाग को लेकर बात की है। इससे संबंधित पूछे जाने वाले ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। इसके बाद अपन बात करते हैं धौलपुर संभाग, भरतपुर संभाग को लेकर। भरतपुर संभाग, देखिए दोस्तों वही बात है, भरतपुर संभाग में सबसे पहले आपसे पूछता है जिले कितने भाई, तो आप बोल के बताओ कितने जिले हैं? चार जिले। बोलो हाँ है ना, चार जिले हैं तो उनके नाम बताओ, आप बोलते रहो साथ साथ। नंबर एक बोलो क्या लिखूं? भरतपुर। नंबर दो बोलो क्या लिखूं? धौलपुर। नंबर तीन बोलो क्या लिखूं? करौली। नंबर चार बोलो क्या लिखूं? सवाई माधोपुर। चार जिले इसके अंतर्गत आते हैं। ये बात मैं बता चुका हूं। सबसे नया संभाग चार जून 2005 को बना, ठीक है, वसुंधरा राज्य के काल में जब इसे बनाया गया तब धौलपुर और भरतपुर ये दो जिले तो Jaipur संभाग से उठाए, करौली और सवाई माधोपुर ये दो जिले कोटा संभाग से उठाए और यहां से उठाकर एक नया संभाग बना दिया, और वो संभाग कौन सा बना? भरतपुर संभाग। दोस्तों ये क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग कौन सा है? भरतपुर संभाग है। क्लियर। और सबसे कम, सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग, सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग भी कौन सा है? भरतपुर संभाग है। उसके बाद लास्ट एंड फाइनल अपन बात करते हैं अजमेर संभाग। अजमेर संभाग में कुल जिले कितने हैं? चार। एक तो अजमेर, इधर देखोगे तो ये नागौर, इधर देखोगे तो ये टोंक और इधर भीलवाड़ा। क्लियर। अजमेर, नागौर, टोंक, भीलवाड़ा, इसे केंद्रीय संभाग के नाम से भी जानते हैं। सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा का निर्धारण करने वाला संभाग कौन सा है? अजमेर। और सबसे ज्यादा अंतर्राज्यीय सीमा का निर्धारण करने वाला संभाग उदयपुर संभाग। अजमेर संभाग का भीलवाड़ा छोटा सा क्षेत्र है, यहाँ पर अंतर्राज्यीय सीमा। बाकी सबसे ज्यादा आंतरिक जिलों वाला संभाग भी, इसमें आंतरिक जिले कितने हैं? तीन, नागौर, अजमेर, टोंक, सॉरी नागौर, अजमेर और हाँ टोंक, तीन हो गए ना। क्लियर। तो सबसे ज्यादा आंतरिक जिलों वाला संभाग, सबसे कम सीमावर्ती जिलों वाला संभाग, क्योंकि इसमें सीमावर्ती जिला एकमात्र कौन है? भीलवाड़ा है। तो ये बात की अपन ने संभागीय व्यवस्था की, और इसी के साथ राजस्थान का सामान्य परिचय खत्म। अब राजस्थान के सामान्य परिचय के जो तीन क्लासेज लगी हैं, इसका पूरा सारांश है वो मैं क्वेश्चन सेशन के साथ लेके आऊंगा, जहां आपको जवाब देना होगा। जब तक के लिए धन्यवाद और ऐसे ही बने रहो। स्वागत है आपका।